अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो स्टूडेंट्स, आज हमारा टॉपिक है derivative. तो derivative का कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है, derivative किन चीज़ों पे डिपेंड करता है, उसका कॉन्सेप्ट आज हम सीखेंगे। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम देखते हैं what is derivative. तो derivative की जो डेफिनेशन आपकी सेकंड ईयर की बुक में लिखी है वो जनरल हर बच्चा ये जानता है। अगर किसी से पूछें तो जैसे वो यही आंसर देता है, rate of change, the rate of change of dependent variable with respect to independent variable. और होप सो आप डिपेंडेंट और independent variable के बारे में अच्छी तरह जानते होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो मेन पॉइंट है derivative का कॉन्सेप्ट समझने के लिए वो है हमारे पास रेट ऑफ चेंज। और रेट ऑफ चेंज हमारे पास दो तरह का होता है, एक होता है एवरेज रेट ऑफ चेंज और सेकंड होता है हमारे पास इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज। तो स्टूडेंट, ये जो हमारे पास इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज है ये ही हमारे पास मेन derivative है। लेकिन उसके लिए आपको सबसे पहले एवरेज रेट ऑफ चेंज को समझना होगा कि एवरेज रेट ऑफ चेंज क्या है। उसके बाद अगर आप वो समझ लेते हैं, उसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है, तब आप समझ सकेंगे कि इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज क्या होता है। तो स्टूडेंट, <clears throat> उससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, ठीक है, बेल आइकन को प्रेस कर दें और वीडियो को लाइक भी कर दें। तो स्टूडेंट, चलते हैं सबसे पहले एवरेज रेट ऑफ चेंज। तो एवरेज रेट ऑफ चेंज के बारे में सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं, रेट ऑफ चेंज क्या होता है, एक चीज़ का दूसरी चीज़ के लिहाज से चेंज होना। अगर आप कायनात पे नज़र दौड़ाएं तो हर चीज़ एक चीज़ दूसरी चीज़ के लिहाज से चेंज हो रही है, रात दिन के मुताबिक चेंज हो रहा है, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पर एक बहुत ही आसान और सादा सी एग्जांपल देता हूँ। सुन, आपने अगर टीवी पे बहुत सारे कमर्शियल देखे होंगे, ठीक है, डिफरेंट कंपनीज के डिफरेंट प्रोडक्ट के कमर्शियल आते हैं, ठीक है। अब आप एक बात नोट करें, जिस प्रोडक्ट का एड कमर्शियल ज़्यादा आता है उस प्रोडक्ट की सेल भी ज़्यादा होती है, ठीक है, और उसके नतीजे में कंपनी ज़्यादा प्रॉफिट कमाती है। यानी जितनी ज़्यादा कमर्शियल्स होंगे उतनी ज़्यादा सेल होगी। तो रेट ऑफ चेंज क्या बना, ठीक है, कमर्शियल का रेट ऑफ चेंज बन रहा है, यानी कमर्शियल से सेल जो हो रही है वो अप या डाउन होती है, तो ये रेट ऑफ चेंज हो गया। उसके बाद सेकंड है हमारे पास, अगर आप किसी पहाड़ पे चढ़ें, ठीक है, या स्लोप टाइप जगह पे चढ़ें, तो आप अपवर्ड और आउटवर्ड दो जगह डिस्टेंस कवर करते हो। तो उसमें आप देखें एट अ टाइम आप राइज भी करते हो, अप भी जाते हो और रन भी, यानी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस भी आपका तय होता है, ठीक है। तो होप सो आपको इन दो एग्जाम्पल के थ्रू रेट ऑफ चेंज का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि रेट ऑफ चेंज क्या होता है, एक चीज़ का दूसरी चीज़ के लिहाज से यानी चेंज होना।
तो चलें एक और एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ कि रेट ऑफ चेंज क्या होता है और एवरेज रेट ऑफ चेंज क्या होता है। तो स्टूडेंट यहाँ पर अगर हम एक कार ले लेते हैं और हम ये कहते हैं इस कार ने हमारे पास डिस्टेंस तय किया सिक्स टू सिक्सटी किलोमीटर और टाइम लगाया थ्री आवर, यानी यहाँ पर डिस्टेंस कवर हो रहा है टाइम के लिहाज से, ठीक है। यानी रेट ऑफ चेंज किसका बनेगा, डिस्टेंस का और टाइम का, ठीक है। तो ये पॉइंट बी पर हमारी गाड़ी पहुंच चुकी है। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि स्टूडेंट्स मुझे एक दफ़ा ये बताएं कि ये स्पीड क्या थी, गाड़ी की स्पीड क्या थी, इसने डिस्टेंस तय किया इतने आवर में, ठीक है, थ्री आवर में इसने डिस्टेंस तय कर दिया, आप मुझे इसकी स्पीड बताएं। तो आप तो कहेंगे सर ये तो कोई मुश्किल काम ही नहीं, ठीक है, स्पीड का फार्मूला लगाते हैं, change in distance divided by change in time, final minus initial, ठीक है। तो आपके पास 20 किलोमीटर पर आवर आ गया। अब देखें यहाँ पर रेट ऑफ चेंज क्या था, डिस्टेंस का टाइम के लिहाज से चेंज होना, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपने इसकी स्पीड फाइंड की है 20 किलोमीटर पर आवर, ये हमारे पास एवरेज स्पीड आई है, ठीक है। अब एवरेज का कॉन्सेप्ट ध्यान में रखें, एवरेज का मतलब ये नहीं होता ये कार जैसे ही चली 20 किलोमीटर के लिहाज से चलती गई, 3 घंटे 20 किलोमीटर के लिहाज से इसने सफ़र तय किया, ऐसा नहीं होगा। एवरेज में ये कार स्टार्ट में चली होगी जहां ट्रैफिक जाम हो गया होगा, ठीक है, वहां ये कार स्लो भी होगी होगी 20 से ये 5 किलोमीटर पे भी आ गई होगी, 2 पे भी आ गई होगी, और जब रोड खाली हो तो ये हो सकता है ये 20 से 40, 45 किलोमीटर भी गई हो, क्योंकि ये तो एवरेज स्पीड है, ठीक है। और ये एवरेज स्पीड ही हमारे पास एवरेज रेट ऑफ चेंज होता है। होप सो आपको ये एवरेज रेट ऑफ चेंज का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई क्वेश्चन हुआ तो कमेंट बॉक्स में लाजमी कमेंट करें। अब चलते हैं इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज। अब इसके अपोजिट में आपसे क्वेश्चन पूछते हैं, अब वो कार जा रही है, ठीक है, लेकिन कुछ डिस्टेंस तय करने के बाद वो कार एक दरख्त से जाके टकरा गई, और जाहिर सी बात है गाड़ी की हालत देख ले, गाड़ी ठीक ठाक डैमेज हुई, ठीक है। अब अगर मैं आपसे पूछूं, आप मुझे बताएं गाड़ी जितनी डैमेज हुई है वो किस स्पीड पे मुनहसिर है, यानी किस स्पीड पे डिपेंड करती है, क्या एवरेज रेट ऑफ चेंज या किसी और स्पीड पे? तो आप कहेंगे sir average rate of change पे या एवरेज स्पीड पे ये कैसे डिपेंड करेगी, ठीक है, ये तो उस स्पीड पे डिपेंड करेगी जो एग्जैक्ट उस वक्त गाड़ी की स्पीड थी, ठीक है। अब जाहिर सी बात है एग्जैक्ट जो स्पीड थी वो डिपेंड करेगी गाड़ी को कितनी डैमेज हुई है, गाड़ी को कितनी चोट आई है, ठीक है। तो एवरेज रेट ऑफ इस पे डिपेंड नहीं करता। तो वो एक लम्हे, वो एक इंस्टेंट ऑफ टाइम, ठीक है, वो एक लम्हे के लिए जो स्पीड हमारे पास होती है, ठीक है, एक लम्हे की स्पीड फाइंड करना, ठीक है, वो हमारे पास होता है इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज, यानी बिल्कुल एक इंस्टेंट टाइम पे, ज़रा से टाइम पे, ज़रा से टाइम पे चेंज पे। यानी गाड़ी अगर घर से निकली है और थोड़ा सफ़र तय करने के बाद मैं कहता हूँ 5 मिनट के बाद गाड़ी की स्पीड क्या आती, एग्जैक्ट मुझे उस वक्त की स्पीड बताओ, यानी वो एक इंस्टेंट ऑफ टाइम की, वो हमारे पास होगा इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज, यानी what speed at the time of collision, टकराने के वक्त गाड़ी की स्पीड क्या थी, स्पीड एट इंस्टेंट, एक लम्हे के लिए। तो ये हमारे पास इंस्टेंटेनियस स्पीड या इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज होगा। अब अगर आपसे मैं कहूँ स्टूडेंट मुझे इसका यानी फाइंड करके बताएं, तो आप अगर वही फार्मूला यूज़ करते हैं चेंज इन डिस्टेंस, तो वो फार्मूला यूज़ नहीं होगा, क्योंकि हमारे पास जस्ट एक वन पॉइंट है। ठीक है, मैं कहता हूँ मुझे एक लम्हे के लिए, जिस लम्हे ये कार टकराई दरख्त से, आप उस लम्हे की स्पीड मुझे बताओ। ठीक है, तो वो आप इस फार्मूले से फाइंड नहीं कर सकोगे। <clears throat> तो स्टूडेंट वो कैसे फाइंड होगी? तो हमारे पास दो साइंटिस्ट थे, आ, सर न्यूटन, इसके बारे में कोई कौन नहीं जानता, और सेकंड हमारे पास लेबनीज थे। ठीक है, इन्होंने डेरिवेशन पे बहुत ज़्यादा काम किया और उन्होंने कॉन्सेप्ट दिया डेरिवेशन का। ठीक है, इन्होंने instantaneous rate of change find किया इंडिपेंडेंटली और इनकी इन्वेंशन की। तो चलिए देखते हैं इनकी इन्वेंशन क्या थी, इन्होंने कैसे फाइंड किया। ठीक है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट डिफिकल्ट है, लेकिन अगर आप गौर करें तो आपको बहुत अच्छी तरह क्लियर हो जाएगा। तो स्टूडेंट derivative में हमारे पास तीन स्टेप में इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज हमारे पास मैं आपको समझाऊंगा। ठीक है, तो सबसे पहला स्टेप है choose some point as second point, it is extremely close to the point where you need to find speed. आपने जिस पॉइंट पे स्पीड फाइंड करनी है, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ अगर वो गाड़ी चली है आफ्टर थ्री सेकेंड या आफ्टर थ्री मिनट फाइव मिनट, किसी भी लम्हे मैंने स्पीड फाइंड करनी है कि उस लम्हे गाड़ी की स्पीड क्या है, तो मुझे एक दूसरा पॉइंट कंसिडर करना पड़ेगा जो उस पहले पॉइंट के बहुत करीब होगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं कहता हूँ आफ्टर थ्री सेकेंड गाड़ी की स्पीड क्या थी, ठीक है, तो मुझे एक दूसरा पॉइंट कंसिडर करना पड़ा जो पहले पॉइंट के बहुत ज़्यादा करीब था। ठीक है, जैसे 2.999 पहले पॉइंट के बहुत ज़्यादा करीब है। ठीक है, आपने दूसरा पॉइंट कंसिडर करना है। और सेकंड स्टेप ये है कि आपने उसका एवरेज स्पीड फाइंड कर लेनी है। ठीक है, तो एवरेज स्पीड में जो टाइम होगा वो हमारे पास 0.001 और चेंज इन डिस्टेंस वही होगा हमारे पास delta T D by delta T. और तीसरा और लास्ट स्टेप है जो वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप है, आपने एक इंटरवल चूज करना है जो ज़ीरो के बहुत क्लोज हो पर ज़ीरो ना हो। अगर आप लिमिट के बारे में थोड़ा सा कॉन्सेप्ट रखते हैं तो ऐसी चीज़ जिसके हम बहुत ज़्यादा करीब हों, यानी बहुत क्लोज हों, लेकिन एग्जैक्ट वो ना हो। तो तीसरा स्टेप ही मेन स्टेप है, choose interval to be extremely close to zero but not zero. जैसे यहाँ पर limit delta t approaches to zero, delta t by delta d by delta t. तो अगर आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ गए हैं तो आप instantaneous rate of change find कर लेंगे। चलें एक इसे जनरलाइजेशन में देखते हैं। तो स्टूडेंट पावर ऑफ जनरलाइजेशन में देखें, अगर हम एक फंक्शन कंसिडर करते हैं y equal to x square, तो अगर इसे हम फर्स्ट derivative यानी फर्स्ट प्रिंसिपल के थ्रू इसे सॉल्व करें तो हमारे पास आता है limit delta x approaches to zero del y by del x equal to zero, मतलब d y by d x equal to two x. अब ये जो हमारे पास आंसर आया है टू एक्स, इसका क्या मतलब है? देखें जो हमारे पास गिवन फंक्शन है y equal to x square, तो x की किस वैल्यू के लिए रेट ऑफ चेंज क्या होगा? समझ आ रही? x की किस वैल्यू के लिए हम रेट ऑफ चेंज कैसे फाइंड करेंगे, तो वो हमारे पास है two x, mean derivative with respect to x. Hope so आपको क्या नाम है कॉन्सेप्ट derivative का क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में लाजमी कमेंट करें। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।